हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं पवन और आप देख रहे हैं pawan info tech चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे msdos अथवा कमांड प्रॉम्प्ट के अंतर्गत इको कमांड का उपयोग करना, जिसमें कि हम सीखेंगे एक समय में एक से अधिक फाइल का निर्माण करना, एक ही टाइम में डायरेक्टरी बनाना, उस डायरेक्टरी के अंतर्गत न्यू फाइल का निर्माण करना या किसी भी फाइल या डायरेक्टरी को रीनेम करना और पुनः अपने पुराने पाथ पर आना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इको कमांड रन करने के लिए या किसी भी कमांड को रन करने के लिए सबसे पहले कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन करना होगा। उसके लिए विंडो प्लस आर की प्रेस कीजिए अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड से। जैसे ऐसा करते हैं तो रन का डायलॉग बॉक्स ओपन होकर आ जाएगा, जहां पर आपको टाइप करना है cmd और एंटर की प्रेस करना है। जैसे एंटर की प्रेस करेंगे तो कमांड प्रॉम्प्ट का विंडो आपके डेस्कटॉप स्क्रीन पर ओपन होकर आ जाएगा, जैसा कि आप अभी हमारे डेस्कटॉप स्क्रीन पर देख रहे हैं। चलिए इसे थोड़ा सा हम व्यवस्थित कर देते हैं। अभी हम देखें तो C users Pawan computer V नाम के पाथ पर हैं। सबसे पहले यहाँ पे सी एल एस कमांड चलाकर हम स्क्रीन को क्लियर कर ले रहे हैं। क्योंकि दोस्तों आपको सी एल एस कमांड के बारे में नहीं पता होगा तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सी एल एस कमांड के वीडियो का लिंक है। ये मैं ऑलरेडी पहले आपको पढ़ा चुका हूँ। अगर जो आपने नहीं पढ़ा है या नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन से वीडियो के लिंक को टैप करके या क्लिक करके आप उसे देखकर आसानी से समझ सकते हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले हम समझ लेते हैं इको कमांड की परिभाषा क्या है। इको कमांड का उपयोग किसी भी प्रकार का मैसेज डिस्प्ले करने, batch script व कमांड को डिस्प्ले या ऑन ऑफ करने के लिए किया जाता है। अर्थात इसका उपयोग मल्टीपर्पज ऑपरेशंस को करने के लिए किया जाता है, जैसे एक फाइल या एक साथ कई फाइल्स का निर्माण करना, फाइल में डेटा ऐड करना, जैसे पहले से कोई फाइल बना के रखे हो उसमें नया डेटा ऐड कर सकते हैं, तथा साथ ही साथ एक समय में एक से अधिक कमांड का उपयोग करना। ऐसी बहुत से काम इस इको कमांड में होता है। जैसे पिछले अध्याय में आपने सीखा था md कमांड का उपयोग, तो md कमांड से एक समय में आप सिर्फ और सिर्फ डायरेक्टरी ही बना सकते हैं। एक बनाएं या एक से ज्यादा बनाएं, लेकिन डायरेक्टरी ही बना पाएंगे। लेकिन हम कहें एक समय में डायरेक्टरी भी बनाइए और उस डायरेक्टरी के अंदर भी चले जाइए, तो ऐसा संभव उसमें नहीं है। वो कर सकता है इको कमांड। इको कमांड की मदद से आप आसानी से एक ही समय में करंट पाथ पर डायरेक्टरी बना सकते हैं, किसी दूसरे रूट डायरेक्टरी के फाइल का नाम चेंज कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं और वापस पुनः अपने पाथ पर या मनचाहा पाथ पर जा सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले इसका सिंटेक्स देख लेते हैं कि ये कैसे काम करता है और इसका क्या मतलब है। डिफॉल्ट रूप में इको मोड हमेशा ऑन रहता है, उसे आप देखना चाहते हैं तो करंट पाथ पर टाइप करें echo E C एच ओ और एंटर की प्रेस करना है। जैसे एंटर की प्रेस करेंगे तो मैसेज डिस्प्ले होगा इको इज़ ऑन और इसका मतलब है कि आप एक समय में सिर्फ़ एक ही किसी भी कमांड को एक्सक्यूट कर सकते हैं। अगर जो आप एक से अधिक कमांड को एक्सक्यूट करना चाहते हैं तो इको को ऑफ़ करना होगा। ये हम आपको आगे सिखाएँगे। फ़िलहाल आपको यह चेक कर लेना है इको कमांड टाइप करके कि हमारा इको ऑन है कि ऑफ़ है। बाकी इसके साथ साथ आप मैसेज भी डिस्प्ले कर सकते हैं, जैसे इको टाइप करके आपने एंटर करा, इको इज़ ऑन. इसी तरह आप batch script में या करंट कमांड विंडो के अंतर्गत किसी को मैसेज डिस्प्ले कराना चाहते हैं तो आप इको कमांड की मदद से आसानी से कर सकते हैं। टाइप करेंगे करंट पाथ पर इको, स्पेस देंगे और वो मैसेज टाइप करेंगे जो आप किसी को दिखाना चाहते हैं। जैसे मैंने टाइप करा वेलकम टू यू और जैसे एंटर की प्रेस करेंगे ऑटोमेटिक देखें यहाँ मैसेज डिस्प्ले होगा वेलकम टू यू. इसका खासकर उपयोग batch script में किया जाता है कि जैसे जैसे ही कोई batch script की फाइल ओपन करी जाए तो सबसे पहले यह मैसेज आए, उसके बाद आगे की प्रक्रिया की जाए। इसका अगला सिंटेक्स है कि इसकी सहायता से आप न्यू फाइल क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम डेस्कटॉप पर आ जाते हैं। डेस्कटॉप पर आने के लिए सी डी स्पेस देकर डेस्कटॉप टाइप करेंगे और एंटर की प्रेस करेंगे। जैसे ऐसा करेंगे तो हमारा पाथ देखें अभी डेस्कटॉप पे डिस्प्ले हो रहा है। यहाँ सी एल एस करके स्क्रीन को हम साफ कर दे रहे हैं। अभी हम डेस्कटॉप पर हैं, जी वाई मोड में जो आप ये देख रहे हैं, ये पूरा अब यहाँ पे डिस्प्ले होगा जब आप डी I R करेंगे तो। ये सारी प्रक्रिया हमने पिछले अध्याय में बता दी है। अब आपको सिर्फ यहाँ यह समझना है कि ये जो डेस्कटॉप नाम की डायरेक्टरी है उस डायरेक्टरी पर हम मौजूद हैं। अब यहाँ पर हम इको कमांड का उपयोग करके एक नया फाइल क्रिएट करने जा रहे हैं। तो उसके लिए सिंटेक्स क्या है, आपको करंट पाथ पे टाइप करना है इको, स्पेस देना है और अपना सारा मैटर टाइप कर लेना है जो कि हमने कॉपी कमांड में सीखा था। सबसे पहले कॉपी कॉन स्पेस फाइल नेम और उसके बाद एक्सटेंशन लगाते थे, लेकिन इको कमांड में ऐसा नहीं है। आपको टाइप करना है इको, स्पेस देना है और जो भी मैटर आप अपने फाइल में टाइप करना चाहते हैं उसे टाइप कर लें। तो हमने टाइप करा my name is Pawan Kumar. इतना टाइप करने के बाद दोस्तों आपको सिंगल ग्रेटर देन लगाना है और स्पेस देकर फाइल का नाम टाइप कर देना है। तो हमने यहाँ पर नाम टाइप करा P double K dot T X T और एंटर की प्रेस करना है। जैसे आप ऐसा करेंगे तो डेस्कटॉप स्क्रीन पर देखेंगे पी के के नाम की एक यहाँ पे फाइल क्रिएट हो गई है। चूंकि इसका एक्सटेंशन हमने डॉट टी एक्स टी दिया हुआ है, मीन्स कि यह नोटपैड की एक फाइल होगी। तो देखिए यहाँ पे नोटपैड की एक फाइल आ चुकी है पी के के। डबल क्लिक करके दिखाते हैं आपको। देखिए हमने यही टाइप करा था my name is Pawan Kumar. चलिए इसे कर देते हैं क्लोज। तो इस प्रकार दोस्तों आप आसानी से इको कमांड का उपयोग करके नया फाइल क्रिएट कर सकते हैं किसी भी एक्सटेंशन का। अब इसका दूसरा सिंटेक्स आ रहा है दोस्तों कि पुरानी आपके पास कोई भी फाइल मौजूद हो तो उस फाइल में आप अलग से डेटा ऐड कर सकते हैं। जैसे अभी हमने आपके सामने P double K dot T X T नाम की एक फाइल क्रिएट करी थी जिसमें कि मैंने my name is Pawan Kumar type किया था। अब हम चाहते हैं कि इसमें और भी कुछ डेटा ऐड करें, जैसे कि हमारी ईमेल आईडी। तो उसके लिए दोस्तों आपको करंट पाथ पे टाइप करना है इको स्पेस देना है, वह कंटेंट टाइप करना है जो आपको उसमें ऐड करना हो। तो हमने टाइप करा Pawan P K M K at the rate Gmail dot com means मेरी ईमेल आईडी है। यहाँ पर आपको डबल ग्रेटर देन लगाना है, स्पेस देना है, उस पुरानी फ़ाइल का नाम टाइप करना है जिसमें इसे आप ऐड करना चाहते हैं। इस ऐड करने को तकनीकी भाषा में अपेंड करना कहते हैं। तो हम यहाँ पर अपनी फ़ाइल में डेटा को अपेंड कर रहे हैं। तो हमने टाइप करा इको स्पेस अपना data double greater than space देकर पुरानी फ़ाइल का नाम जो कि P K K dot T X T है और एंटर की प्रेस करा। जैसे हमने एंटर की प्रेस करा, देखिए हमको पुराने पाथ पर लौटा दिया गया है। अब हम इस फ़ाइल को ओपन करके देखें तो उसके अंतर्गत हमारा नया वाला डेटा आ गया होगा। चूंकि gmail.com हमने यहाँ पे पूरा नहीं टाइप करा है, टेंशन ना लीजिए। जीमेल हमने टाइप करा है, डॉट कॉम सबको पता है, नहीं भी पता है तो कोई बात नहीं, ये हमारा एक कंटेंट है, कोई इशू नहीं है। अब यहाँ पर पी के के नाम का जो ये फाइल दिख रहा है, इसे डबल क्लिक करके हम आपको दिखाते हैं। तो देखिए इसमें जुड़ गया है my name is Pawan Kumar के जस्ट नीचे Pawan P K M K at the rate Gmail. तो चलिए इसे कर देते हैं क्लोज। एक बार और इसमें हम नया डेटा आपको ऐड करके दिखाते हैं। उसके लिए टाइप करना है इको स्पेस देना है। जैसे हम अपना मोबाइल नंबर ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर हम कोई भी नंबर ऐड कर दे रहे हैं, कोई भी नंबर जानकारी के लिए सिर्फ, और डबल ग्रेटर देन लगाएँगे, स्पेस देकर पी के के मतलब पुरानी ओल्ड फाइल जिसमें कि हमको डेटा ऐड करनी है, और जो एक्सटेंशन होगा एक्सटेंशन और एंटर की प्रेस कर देंगे। जैसे ऐसा करेंगे तो ऑटोमेटिक यह कंटेंट उस पुरानी फाइल में ऐड हो जाएगा। चलिए इसे डबल क्लिक करके हम आपको दिखाते हैं। देखिए इस फाइल के अंतर्गत हमारा कंटेंट यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। तो चलिए अब इसे कर देते हैं क्लोज। इसके साथ एक और सिंटैक्स काम करता है दोस्तों कि अगर जो आपके फाइल के अंतर्गत कोई कंटेंट हो और उस कंटेंट को आप ओवरराइट करना चाहते हो, जैसे अभी हम जो कर रहे थे वो अपेंड हो रहा था, मतलब उसमें बढ़ रहा था, लेकिन आप चाहते हो कि उसी फाइल के अंतर्गत हमारा नया डेटा ओवरराइट हो जाए, पुराना डेटा गायब हो जाए, तो उसके लिए भी सेम सिंटैक्स है दोस्तों। सिंपल ध्यान रखना आपको कि इको टाइप करने के बाद अपना मैटर टाइप कर लें और सिंगल ग्रेटर देन देकर पुराने फाइल नेम को टाइप कर लेंगे। चलिए देखते हैं कैसे। जैसे हमारी फाइल देखें यहाँ पे डिस्प्ले हो रही है पी के के, तो हमने यहाँ पर टाइप करा इको स्पेस दिया। हम चाहते हैं कि उसमें हमारा चैनल का नाम आ जाए, तो हमने टाइप करा Pawan info tech, single greater than लगाया, स्पेस पुराने फाइल का नाम दिया P K K dot T X T. अगर जो आप पहली बार इसका उपयोग कर रहे होंगे, दोस्तों यहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम हुई है, वो छूट गया है टाइपिंग में, कोई बात नहीं। तो ध्यान दें यहाँ पर कि अगर जो आप ये पहली बार टाइप कर रहे होंगे फाइल नहीं होगी इस नाम से, तो न्यू फाइल क्रिएट हो जाएगी, और यदि पहले से फाइल होगी तो डेटा ओवरराइट हो जाएगा। चलिए एंटर की प्रेस करते हैं। जैसे एंटर की प्रेस करें देखिए हमें पुराने पाथ पर पहुंचा दिया गया। अब इस फाइल को हम डबल क्लिक करके आपको दिखाते हैं। देखिए हमारी फाइल यहाँ पे ओवरराइट हो चुकी है।
चलिए इसे कर देते हैं क्लोज, स्क्रीन को कर देते हैं साफ, सी एल एस और एंटर। इसका अगला सिंटैक्स है दोस्तों कि आप एक समय में एक से अधिक फाइल का निर्माण कर सकते हैं। उसके लिए आपको करंट पाथ पर टाइप करना है इको, स्पेस देना है, अपना कंटेंट टाइप करना है, जैसे हमने टाइप करा पवन, ग्रेटर देन लगाना है, स्पेस देना है, इस फाइल का नाम देना है जैसे p dot T X T, space देकर एम्परसेंड लगाना है, पुनः आपको टाइप करना है इको, स्पेस देना है, दूसरे फाइल का कंटेंट टाइप करना है, ग्रेटर देन लगाना है और उस फाइल का नाम दे देना है, जैसे इस फाइल का नाम है B dot T X T और एंटर की प्रेस करना। ऐसे ही आप एम्परसेंड का उपयोग करके एक समय में अलग-अलग टाइप के एक्सटेंशन का कई फाइल एक ही समय में क्रिएट कर सकते हैं इको कमांड की मदद से। चलिए एंटर की प्रेस करते हैं। जैसे हमने एंटर की प्रेस करा, देखिए हमारे डेस्कटॉप स्क्रीन पर दो फाइलें आ गई, एक पी नाम की और एक बी नाम की। चलिए पी को डबल क्लिक करते हैं तो देखिए इसमें पवन है, बी को डबल क्लिक करते हैं देखिए इसमें कुमार है। इसी प्रकार दोस्तों आप अलग-अलग प्रकार के एक्सटेंशन का अलग-अलग नाम से अलग-अलग लोकेशन पर भी आप अपना फाइल क्रिएट कर सकते हैं। और जैसा कि अभी हमने इसके पहले आपको बताया था, डबल ग्रेटर देन लगाकर आप किसी भी फाइल के डेटा को अपेंड कर सकते हैं। यहाँ पर भी एम्परसेंड का उपयोग करके एक समय में एक से अधिक फाइल में अपने डेटा को ऐड कर सकते हैं। चलिए एग्जाम्पल के रूप में हम देख लेते हैं। तो हमने यहाँ पर टाइप करा इको स्पेस, हमने टाइप करा double nine double greater than space, मैं इस फाइल के अंतर्गत इस डेटा को ऐड करूंगा तो P K dot T X T space ampersand space, फिर से टाइप करेंगे इको स्पेस देंगे अपना कंटेंट, जैसे इसमें डबल एट ऐड करना चाहते हैं, डबल ग्रेटर देन स्पेस, अब की बार इस फाइल में ऐड करना चाहते हैं तो P double K dot T X T और एंटर की प्रेस करेंगे। जैसे एंटर की प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे उसमें डेटा ऐड हो चुका है। चलिए ये पीके के नाम की फाइल को डबल क्लिक करके आपको दिखाते हैं। जैसे डबल क्लिक करेंगे देखिए इसमें डेटा ऐड हो चुका है डबल एट। ऐसे ही पीके में भी ऐड हो गया होगा। तो इस प्रकार दोस्तों आप एक समय में एक से अधिक फाइल के अंतर्गत डेटा को अपेंड कर सकते हैं, मीन्स जोड़ सकते हैं। अब दोस्तों हम सीख लेते हैं इको कमांड को ऑफ कैसे करेंगे। सबसे पहले हमने बताया था शुरू में ही आपको कि इको कमांड हमेशा ऑन रहता है और ऑन रहने पर एक समय में आप एक ही कमांड को एग्जीक्यूट कर सकते हैं। जैसे अगर जो हम यहाँ पे M D space zero type करके एंटर करते हैं तो ऑटोमेटिक एक ही कमांड रन करके तुरंत हमको पुराने पाथ पर पहुंचा दिया जाएगा। लेकिन हम चाहते हैं एक समय में हम एक से अधिक कमांड को एग्जीक्यूट करें, तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको टाइप करना होगा इको स्पेस देकर ओ डबल एफ। जैसे आप O double F means off करेंगे, एंटर की प्रेस करेंगे, आपको नया लाइन मिल जाएगा। जैसा कि आपने कॉपी कॉन कमांड में सीखा था फाइल को क्रिएट करते वक्त, जब भी आप फाइल बनाते हैं फाइल नेम देके एंटर करते हैं तो आपको नया लाइन मिल जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर आप जो चाहें वो कमांड रन कर सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे टाइप करा एम डी स्पेस दिया जीरो वन, फिर से एंटर की प्रेस करा सी डी जीरो वन, मतलब कि डेस्कटॉप पर एक जीरो वन नाम की डायरेक्टरी बनाओ, फिर मुझे उसके अंदर जाने दो। फिर यहाँ पर हम चलाएंगे इको Space Pawan Kumar single greater than space P K dot T X T means कि डेस्कटॉप पर एक ज़ीरो वन नाम की डायरेक्टरी बनाओ, उसके अंदर जाओ और वहाँ पर पवन कुमार एक कंटेंट टाइप करके P K dot T X T file बनाओ, एंटर। फिर हम आगे डी रूट डायरेक्टरी में जाना चाहते हैं, वहाँ पर M D space P K नाम की डायरेक्टरी बनाओ, एंटर। सी डी फिर से पी के के अंदर जाओ और एम डी उसके अंदर एम के नाम की एक डायरेक्टरी बनाओ, सी डी स्पेस एम के के अंदर जाओ, फिर से वहाँ पर एक फाइल बनाओ इको, जहाँ पर कुछ नंबर टाइप हो, single greater than space M K dot T X T और एंटर की, और उसके बाद से सी डी बैकवर्ड स्लैश और एंटर की। अगर जो उसके बाद से भी अगर जो आपको फाइल बनानी है तो टाइप करें copy con P K K K dot T X T enter, अपना कंटेंट एंटर, कंट्रोल जेड और एंटर। वन फाइल कॉपी अभी मैसेज आ गया। अब इसे अगर जो आप किसी अन्य ड्राइव में ले जाना चाहते हैं या कुछ और भी, तो वो सारा का सारा यहाँ पर आप अपने कमांड को एग्जीक्यूट करा सकते हैं वन टाइम में। जैसे आप टाइम देखना चाहते हो तो time forward slash T enter. अब इसे जब आपको ऑफ करना होगा तो यहाँ पे टाइप कर लेंगे इको ऑन और एंटर की प्रेस कर देंगे। अब जैसे एंटर की प्रेस करेंगे आप देखेंगे आपने जो जो कमांड दिया था वो सारा का सारा कमांड एग्जीक्यूट हो गया है। जैसे फर्स्ट टाइम देख लिए यहीं पे टाइम दिख गया है। अब एक एक कमांड को ऊपर से देखते हैं। हमने एमडी करा तो हमारा लोकेशन था डेस्कटॉप, देखिए यहाँ पे जीरो वन नाम की एक डायरेक्टरी बन चुकी है। हमने कहा उस डायरेक्टरी के अंदर जाओ तो C D zero one double click करते हैं, देखिए हम उसके अंदर आ चुके हैं। अंदर आने के बाद से इको कमांड की मदद से हमने पवन कुमार कंटेंट को ऐड करके P K dot T X T नाम की एक फाइल क्रिएट करी थी। चलिए डबल क्लिक करके देखते हैं। देखिए पवन कुमार क्लोज कर देते हैं, इसे भी क्लोज कर देते हैं। अगला कह रहा है कि डी रूट डायरेक्टरी के अंदर गए हैं तो कंप्यूटर के आइकन को डबल क्लिक करते हैं और डी रूट डायरेक्टरी को ओपन कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर पी के नाम की एक डायरेक्टरी बनानी है, तो देखिए यहाँ पे पी के नाम की एक डायरेक्टरी बन चुकी है। हम सी डी करके उसके अंदर गए हैं तो इसे डबल क्लिक करके अंदर चले गए। एम डी एम के, देखिए यहाँ पर एक डायरेक्टरी बनी है एम के नाम की। फिर सी डी एम के इसके अंदर चले गए हैं, तो चलिए डबल क्लिक करके ओपन कर लिए। अब इको इतना कंटेंट के साथ एम के डॉट टी एक्स टी नाम की एक फाइल बनाइए, तो चलिए इसे डबल क्लिक करके ओपन करते हैं। देखिए double nine double nine nine content से यहाँ पर एम के नाम की एक फाइल बन चुकी है। इसे क्लोज कर देते हैं। उसके बाद से हमने बैकवर्ड स्लैश लगाया, कॉपी कॉन करके पी के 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 डॉट टी एक्स टी नाम का एक फाइल बनाया। तो चलिए इसे बैक कर लेते हैं और यहाँ पर देख लेते हैं पी के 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 डबल क्लिक और इसके अंतर्गत जो हमने टाइप करा था वो यहाँ पर आ गया।
करंट टाइम में हमें समय देखना था तो हमने समय भी देख लिया। तो इस प्रकार दोस्तों इको कमांड का उपयोग करके आप आसानी से एक समय में एक से अधिक कमांड को एग्जीक्यूट कर सकते हैं और बहुत ज़्यादा वर्क कर सकते हैं कम समय में। और ये चीज़ आप अपने कमांड विंडो के अंतर्गत देख रहे थे। यदि दोस्तों अगर जो आप इसका batch script तैयार कर देते हैं तो बहुत ही आसानी से आप देखेंगे कि batch script में इन इको कमांड का क्या उपयोग है। चलिए उस batch script का एक एग्जाम्पल मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले इस प्रोग्राम को मैं एग्जिट कर देता हूँ। एग्जिट करने के बाद से दोस्तों सबसे पहले आपको नोटपैड प्रोग्राम ओपन करना है। तो हमने प्रेस करा विंडो प्लस आर, रन के डायलॉग बॉक्स में टाइप किया नोटपैड और एंटर की प्रेस किया। जैसे एंटर की प्रेस करेंगे नोटपैड प्रोग्राम आपके डेस्कटॉप स्क्रीन पर ओपन होकर आ जाएगा, जैसा कि अभी आप हमारे डेस्कटॉप स्क्रीन पर देख रहे हैं। चलिए इसे थोड़ा सा व्यवस्थित कर लेते हैं। यहाँ पे फॉर्मेट के अंतर्गत फॉन्ट की साइज को थोड़ा सा हम बढ़ा लेते हैं ताकि सभी कैरेक्टर आपको अच्छे से दिखाई दें। और यहाँ पर सिंपल कंटेंट टाइप करें, जैसे echo space Pawan info tech. Enter की प्रेस करें, लाइन चेंज करके पॉज कमांड को टाइप कर लें और इसे सेव करें। फाइल को क्लिक करें, सेव को क्लिक करें और डेस्कटॉप पर फाइल का नाम one dot B A T कोई भी रख सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे फाइल नेम के बाद इसका extension dot B A T लगाना अनिवार्य है और सेव को क्लिक करें। जैसे ऐसा करेंगे तो देखें डेस्कटॉप स्क्रीन पर एक यहाँ पे फाइल आ चुकी है। अब इसे डबल क्लिक करते हैं। जैसे इसे डबल क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे सब कुछ डिस्प्ले हो रहा है कि सबसे पहले कमांड चला है इको, डिस्प्ले करना था हमको pawan infotech और डिस्प्ले हो रहा है यहाँ पे pawan infotech. जस्ट उसके बाद हमने पॉज कमांड चलाया था तो देखिए पॉज कमांड एग्जीक्यूट कर रहा है और यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है press any key to continue. जैसे कोई भी की प्रेस करेंगे यह गायब हो जाएगा, क्योंकि कुछ देर के लिए हम इसे रोकना चाहते थे। लेकिन अगर जो यहीं पर हम इको को ऑफ कर दें तो एक समय में ही लगातार ही कई कमांड को हम एग्जीक्यूट कर सकते हैं। उसके लिए सिंपल है दोस्तों, इसके पहले आपको लगाना है एट द रेट और इको के आगे ओ डबल एफ एंटर करना है। इको इको इसलिए क्योंकि मैसेज को हमें डिस्प्ले करना है तो pawan infotech मैसेज हमारा होगा और इको को यहाँ पर ऑफ करने के लिए मैंने यहाँ पे ऑफ कर दिया। अब उसके बाद से हमने फिर से टाइप करा पॉज। आप चाहें तो यहाँ पे एमडी कमांड भी चला सकते हैं, एमडी की जगह mkdir भी कर सकते हैं, mkdir space four five enter C D space four five और पॉज कमांड। और चाहें तो टाइम कमांड भी चला सकते हैं, टाइम स्लैश टी और अंत में पॉज। अब इसे फिर से हम सेव करते हैं, फाइल को क्लिक करेंगे सेव एज और यहाँ पे इसका नाम दे देते हैं one one dot बी ए टी और सेव को क्लिक कर देते हैं। अब देखेंगे एक और नई फाइल आ गई है वन वन नाम की। अब इसे डबल क्लिक करते हैं। जैसे हमने डबल क्लिक करा, देखिए यहाँ पे मैसेज शो कर रहा है pawan infotech. बाकी एक्स्ट्रा जो मैसेज थे यहाँ पे सब गायब हो चुके हैं। जैसा कि आपने फर्स्ट स्क्रीन में देखा था, पहले वाले फाइल को हमने ओपन करा था तो पूरा का पूरा पाथ डिस्प्ले हो रहा है। इससे पता लग रहा है कि हम कमांड प्रॉम्प्ट के अंतर्गत ये सारा कार्य कर रहे हैं। जैसे इको pawan infotech, तो हमने कमांड इतना दिया तो मैसेज डिस्प्ले हुआ, फिर हमने पॉज चलाया तो इतना मैसेज डिस्प्ले हो रहा है। लेकिन यहाँ पर देखें तो ऐसा कुछ भी नहीं डिस्प्ले हो रहा है। सिंपल मैसेज आपको डिस्प्ले हो रहा है pawan infotech, और डायरेक्टरी भी हमारी देखिए यहाँ पे फोर फाइव की बन चुकी है, देख पा रहे हैं। और हमने सीडी करा था तो उसके अंदर भी होंगे तो अभी कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। और जस्ट उसके बाद हमने कहा था कि समय दिखाओ, तो देखिए सात बज के उनतालीस मिनट यहाँ पर दिख रहा है। और जस्ट उसके नीचे हमने कमांड दिया था पॉज कमांड, तो यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है press any key to continue. अगर जो ये कमांड नहीं देते तो ये विंडो तुरंत गायब हो जाता है सारे कमांड एग्जीक्यूट होने के बाद। लेकिन यहाँ पे press any key to continue का मैसेज आ रहा है क्योंकि पॉज कमांड डास विंडो या कमांड विंडो को कुछ देर के लिए रोक कर रखता है जब तक आप चाहें। जैसे कोई भी की प्रेस करेंगे विंडो गायब हो जाएगा। तो इस प्रकार दोस्तों सबसे ज्यादा इको कमांड का उपयोग batch script फाइल को क्रिएट करने या मल्टीपल कमांड को एग्जीक्यूट करने के लिए किया जाता है। दोस्तों आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और इसे दोस्तों में शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आपको सब्सक्राइब कर भी लेना चाहिए क्योंकि ऐसे ही रोज टिप्स एंड ट्रिक की वीडियो हम अपने चैनल पर अपलोड करते रहते हैं। मिलते हैं दोस्तों आपको न्यू वीडियो न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।